Signvic Rule of Maximum Covalency आज के लिक्ट्चर में हमलों Signvic Rule of Maximum Covalency की बात करेंगे इस लुट के रिकाडिन Atom having vacant orbital in outermos cell can extend its बढा सकते हैं यानिकि वही इटम अपनी कोवेलेंसी को बढ़ा सकते हैं, जिनके आउटर मोस्ट सिल में क्या हो, वेकंट आरविटल हो, जो मैक्समुम कोवेलेंसी होती है रहा, वो इस बाद के डिपेंड करती है कि आपका एलमेंट किस पीरेट का है, इधर हमने लिखा है पीरेट नमबर और इधर लिखा है मैक्समुम कोवेलेंसी, जो पीरेट नमबर वन होता है, इसकी मैक्समुम कोवेलेंसी होती है, इसका मतलब यह है कि अगर कोई फर्स्ट पीरेट का एलमेंट है, तो मैक्समुम कोवेलेंट का एलमेंट कितने बना सकते हैं, एक, जो सिकिंड पीरेट के ए होते हैं उनकी maximum covalency है 7, 7 होने का मतलब है कि 3rd या 4th period की जो event है maximum 7 covalent bond including coordinate bond बना सकते हैं और यह 5th period है और यह फिर उसके बाद वाले जो period आएंगे उनकी maximum covalency होती है 8 यानि कि वो maximum 8 covalent bond बना सकते हैं अब हम बात करते हैं variable covalency की when certain elements show different valences due to excitation then it is known as variable covalency इसका मतलब है कि जब कुछ element क्या करते है कि different types के valences सो करने लगते हैं due to the process of excitation तो इस ही हम बोलते है variable covalency यानि कि variable covalency का मतलब है कि एक element कई valences सो कर रहा है कई covalency सो कर रहा है due to excitation process इसको हम एक्जांपल फितरों समझते हैं सबसे पर हम दिखते हैं कारण की कारण के electronic conflicts होता है 1s, 2, 2s, 2, 2p, 2 यह autonomous cell है autonomous cell में हम देख रहे हैं कि s में है 2 electron है 2s में कितने है 2 electron है और 2p जो है आर्टिल उसमें है 2 electron 1 1 2 होगया तो हम देख रहें कि ground district में carbon के पास 2 unpaid data है इसका मतलब है कि इसके पास यह 2 covalent bond बना सकता है इसलिए हम कहेंगी कि यहां पे इसकी covalency है co valency covalency इसके होगे कितनी 2 अब अगर कारूं को में excited district में ले जाए इसको किसमें ले आ रहे है excited district में तो जो s का electron जम करके p में आ जाएगा तो हो जाएगा 1s 2 2s 2 2s 2s हो जाएगा 1 और 2p 3 यहनि कि s के electron कुमकार है p में जम कराती है तो अब देखते हैं इसके पास कितने unpaid electron है यहां के एक बच्छा unpaid electron वही 2s वाला जम करके आ गया 2p में तो यहां पे unpaid electron होंगे कितने 1,2,3 अब देखो carbon के पास कितने unpaid electron आ गए 4 1,2,3,4 4 unpaid electron में तो यह 4 povalent bond बना सुकता है इसलिए इसकी पोविलनसी कितने होगी 4 पो वै लिन सी कोविलनसी होगी 4 तो हमने देखा कि जो carbon है उसकी ground इस्ट्रेट में कोविलनसी कितने होगी 4 इसलिए carbon जो होता है CCL2 बनाता है 2 इस्ट्रेट में क्या बना सकता है CCL2 2 और इस्ट्रेट में इस्ट्रेट में आ रहे है तो CCL4 बना लेता है CCL4 2 भी बनाता है डाइस्ट्रोल काभी भी बनाता है और CCL4 बनाता है क्योंकि इस्ट्रेट में इसकी पास 4 अन्प्रेडल रिटाने इसलिए 4 cobalint part बना सकता है 1s 2 2s 2 2p 3 क्योंकि 7 इसकी पास ना तो 2-4-3 साथ होगे है अब यह तो वालेंसल इसलिए ही है यहां पर हमें दिख रहा है कि 2s में 2 इसलिए तो हमने बना दिया 2 और 2p में इसकी पास कितने इसलिए 3 है 3 3 अब हमें बता है कि 2nd period का element है 2nd period का तो जो भी element 2nd period के होते है उनमें खाले DR वाटल नहीं होता है क्योंकि खाले DR वाटल होता है 3rd period से शुरू होते है अब इसमें दिख रहा है कि 3 इसलिए इसलिए तो हम कह सकते है कि जो nitrogen है उसकी ground state में 3 covalency कितनी है 3 तो covalency इसकी दिख रहे है covalency यहां पर दिख रहे है हमें 3 nitrogen की covalency 3 है अश्री क्या nitrogen का excitatory strict बना सकते हैं क्या excitatory strict बनाने के लिए इस rectangle को या तो इसमें लाना है या तो D में ले जाना है D होता नहीं है इसलिए D में नहीं लासकते है तो हमें लाना है D में अगर D में लाएंगे तभी यह जब करके आगे तो प्याड हो जाएगा तभी 3 electron बचेंगे तो excitation करने के बाद भी unpaid electron 3 में लेंगे इसका मतलब इसने कोई फयादा नहीं हुआ number of electron बढ़ी नहीं रहे इसलिए nitrogen में eccitation नहीं होता है इसमें क्या होता है No Excitation No Excitation इसका excited state नहीं आगी इसलिए जो nitrogen है न वह variable covalence neंहीं sugar नहीं होता है 3 yaw variable covalence नहीं sugar तो या रखना है nitrogen कोई variable covalenceu नहीं sugar करता है जो नहीं sugar करता है if excitement possible नहीं है आगे हम एक और एकम्हें पर सुछ देखते हैं, और अगला एकम्हेंपल है, अक्सिजन, इसे लिटारी के नास होता है, 1-2-2-2-2-2-2-4, S में 2 electron, 2P में 4 electron है और हम जानते हैं कि oxygen में हमारा 2nd period का element है तो इसमें कोई D orbital खाली है नहीं और P में किवल 1k orbital खाली है तो जो जाने जाएंगे तो यह paired हो जाएगा यह paired हो जाएगा तो कुछ भी काम करने हैं तो जाने हम आक्सेल में नमर खाली है तो जाने हम आक्सेल में नमर खाली है यानि कि 21 माले कुल में एक्साइटरसन पॉस्वर नहीं है तो जो आक्सेल हमारा है वो variable covalence से सुख नहीं करेगा और इसकी केवल 1 covalence ही होगी वो होगी केवल 2 नेच्ट जो हम देखते है fluorine जो नमर करता है electronic infusion में इसका 1H2 2H2 2P5 valence cell में यह हमारा है autonome cell 2H2 2P5 S में तो 1G P में 5 है 1,2,3,4,5 तो हम कर सकते हैं कि fluorine की covalence कितनी है क्योंकि इसके ground state में एक ही covalent band यह बढ़ाएगा अब देखते हैं कि इसका excitation possible है कि नहीं तो चुकि एक अनपेड़ी लटान है और कुछ भी कर लें इसमें किसी भी लटान का excitation करके नमरा पर अनपेड़ी लटान को नहीं बढ़ा जा सकता है तो हम यह कह सकते हैं कि fluorine में excitation possible नहीं है जिन में excitation possible नहीं होता है जिसकी वैसे यह लोग wearable covalency नहीं सुख करते हैं तरक से एक्जामतों को पुछ दियातरिंग में से आप समें पुछता है कि कौन सा element है जो wearable covalency नहीं सुख करता है तो यह तिने element है fluorine, oxygen and nitrogen जो wearable covalency को नहीं सुख करते हैं आगे कुछ और एक्जाम्पल के हम बात करेंगे हमारा next example है phosphorous और जिसका लिटावी का नफीरस है 3H2 3P 3 हम देख रहें कि इसमें unpaired electron की नहीं है 1,2,3 phosphorous में unpaired electron के संके 3 यानि कि a 3 covalent bond बना सकता है तो इसकी covalency हो जाएगी 3 इसलिए phosphorous PCL 3 बना सकता है क्योंकि ग्राउंड इसकी 3 है अगर इसका हम एक्साइटेशन करते हैं तो हमें एक्साइटेशन करेंगे तो जो S का electron है वो जम करके चला जाएगा D में D में क्यों हो जाएगा P में क्यों नहीं जाएगा क्योंकि P में तो सारे electron unpaid है तो अगर इस electron को D में जम कराएगे तो कोई नहीं प्याट हो जाएगा तो हमें unpaid electron की संख्या बढ़ेगी नहीं unpaid electron की संख्या तभी बढ़ सकती है जब यहां की electron को जम करके D में ले जाएग तो बात लिया थी कि इससे पहले जो हमने जापर पढ़ा था तो उसमें D का यह उस क्यों नहीं किया था तो हमने जो पढ़ा था फ्लॉरीन, आॉक्सिया, नैट्रोजन एक्षिली विए 2nd grade केलमें जिनमें D.I.R.M. नहीं होता है लेकिन जो फास्पलोस में 3rd grade केलमें और 3rd grade में वेकंड डिया खा भी रहता है, इसलिए हम S से दीने एक्साइटेशन कर सकते हैं तो जो हमने एक्साइटेशन किया तो टोटल अनपेड एलेटा हमको मिल गए 5 तो हम कर सकते हैं कि एक्साइटेश्टेट में फास्पलोस की कोवलेंसी 5 होती है इसलिए यह बनाता है PCL5 तो फास्पलोस वनों बनाता है PCL3 बनाता है PCL5 बनाता है क्योंकि इसकी कोवलेंसी 3 भी होती है 3 में PCL3 बनाता है 5 में PCL5 बनाता है तो एक कोशन आता है कि क्या फास्पलोस PCL4 बनाएगा क्या तो फास्पलोस होता है तो जितनी इसकी कोवलन्सी ग्रांड इस्टेट में या एक्साइटेट में होगी वही वाले मार्गुल बनाएगा, यह बीच के मार्गुल नहीं बनाएगा Okay, next example में हम बात करते हैं sulfur यह sulfur के outermost silica electronica inflation होता है three-four इसमें हम देख रहे हैं की sulfur third period element है जिसमें wacomberd aerotel जोगा ground street ka inflation में हम देख रहे हैं कि इसमें 2 unpaired electron है दो unpaired electron है तो two covalency कितने होगी? अमें कुछ एक स्कनील, बेडर प्यायटां के सब्सक्राइभ क्लाने जो कि सभना एक प्लेंफ बाक एक प्सजम द प्सजम 10 में कि निमाने जानम तो sulfur में अंप्रेड एलिटांग आगे है 4, यानि कि जो first हमार excited state है, उसमें sulfur में total अंप्रेड एलिटांग कितने हो गए है, 4, 1, 2, 3, 4, तो covalency sulfur के हो जाएगे 4, यानि कि जो first excited state है, उसमें sulfur 4 covalent बढ़ना सकता है, इसलिए हम देखते हैं कि S of 4 मालकुल पाई जाता है, इसमें एक और excited इसमें पास को लगया, यह वाला 2S का electron है, इसको भी हम excited करके लिए आसके हैं, तो एक और अंप्रेड एलिटांग में मिल जाएगा, तो S के लिटांग को हमने D में जम करा दिया, तो हमारे पास total अप्रेड एलिटांग हो चुके हैं, कितना? 6, तो हम बोलेंगे कि जो second excited state है, उसमें sulfur में total 6 unplayed एलिटांग है, तो इस जो second excited state है, उसमें sulfur total कितने कोलेंग बना सकते हैं? 6, इसलिए वो बनाता है, Sf6, तो एक बात आती है, कि क्या sulfur Sf3 बनाएगा क्या? Sf3 नहीं बनाएगा, वो जब भी बनाएगा तो even बनाएगा, Sf2, Sf4, Sf6, बीच का कोई भी compound भी बनाएगा, जैसे Sf3 नहीं बना सकता, Sf5 नहीं बनाएगा, तो अगर GND STRIGHT में अगर COVALANCY EVEN है ना, तो EXCITTED STRIGHT में वो EVEN ही आते है, इसको जांग लिए रहो, यह 2 है, 4 है, 6 है, तो GND STRIGHT में अगर COVALANCY EVEN है, तो EXCITED STRIGHT में भी COVALANCY क्या हैगी? इवेंट इसलिए Sf2 पायाता है, Sf4 पायाता है, Sf6 पायाता है, लेकिन Sf3 नहीं पाया जाएगा, Sf5 नहीं इसलिष्ट करेगा, फिर एक और एक्जामपला हम देखते हैं, तो, नेश्ट एक्जामपल हमारा है, जिसके ओटर पोस सेल का इलेटानी का अफिक्समर होता है, 5s to 5p6, अब देखते हैं, इस उप्रो भरा होगा है, कोई भी अप्रेड इलेटानी है, तो गोवे जिरो आजेगी, लेकिन अगर इसको हम एक और एक्साइट करते हैं, तो, जब अगर सी एक्साइट करें इसको, तो इस पेसल करडिशन में, जिनाल कंपॉण्स फ़र्म करता है, युश्तों सभी जाता है, तो जो p के लेटान है, वो जब करते हैं, तो इक लेटां को जब आ तो 6 तो जुम करा दिया तो D में आ गया, तो जैसे हम ली जिनाल में first excitation कराया, टूटल अंप्रेडिए लेक्टां मिलने लेगे, 2, तो अगर सी तो, इसके बनाता है, XE तो, अगर इसमें एक बार और एक्साइट करतें, तो एक और electron जम करके D में आ जाएगा, तो यह वाला ही electron जम कर गया, तो अब total unpaid electron आ गया है, इतने, 4, तो covalency हो जाएगी, 4, तो बनाएगा XC of 4, एक बर और excite करोगे, तो एक और जो है, P का electron, वो D में चला जाएगा, तो D में होगे 3, और P में भी होगे 3, तो total unpaid electron होगे 6, तो covalency होगे 6, इसलिए बनाता है XC of 6, अब देखो, S में भी एक return बचाएगा, इसको भी मिले जा सकते है, कहां पर D में, तो अगर हम इसको excite करते हैं, तो D में हो जाएगे 4, और यहाँ पर total लेते होगे 8, तो इस तरह से covalency इसकी 8 हो जाएगी, तो हम इस तरह से देख कि जो जिनान है, जिनान की covalency 2 भी होती है, 4 भी होती है, 6 भी होती है, और 8 भी होती है, तो इस तरह से आपने देखा कि जो ground state में event covalency होगा रहना, वो excited state में event covalency ही होगता है, 2, 4, 6, 8, okay, अब तक हम ने जो पढ़ा उसकी एक summary देखते हैं, हमने सब्से पहले पढ़ा था कि carbon के बार में, कि carbon के covalency होती है, 2, 4, 2 में CCL2 बनाता है, 4 में CCL4 बनाता है, ground district में 2 है, तो excited में 4 है, event आगया, हमने यह भी दिखाते हैं, 4, fluorine, oxygen, nitrogen की कोई covalency नहीं सो करते हैं, variable covalency नहीं सो करते हैं, इनकी कोई covalency कितनी होती है, 1, phosphorus कि हमने देखा है, 2 covalency होती है, 3, 5 2, 4, 5, 0, ground में 3 है, तो excited में 5 आड़े है, ground में क्या है, agPaat, excited में भी आड़ी है, तो 3 बनाता है, phosphorus, PCL3, 5 में PCL5, sulfur के देखा है, 2, 4, 6 बनाता है, 2, 4, 6 बनाता है, 2, 4, 6 बनाता है, geeran के हमने लिखाता है, 2, 4, 6, 8 होता है, 2, 2, 2, 4, 6, 6, 2, 4, 7, 8 होता है, 2 इसके बाद दे क्लोरेन की, क्लोरेन की भी आप याद रखना है की कोवलेंसी की होती है एक, तीन, पांच, साब एक में बनाता है CLF, तीन में बनाता है CLF-3, पांच में बनाता है CLF-5, और साथ में बनाएगा CLF-7, तो इस तरह से elements, variable covalencies हो बढ़ते हैं, okay?